जैसे कि आप लोग को पता है कि सेंट्रल लेवल का ओबीसी प्रमाण पत्र बनने में पूरे 21 दिन से भी ज़्यादा का समय लग जा रहा है। ओबीसी प्रमाण पत्र को 21 दिन में बनने से बहुत सा लोग जो है परेशान हो जाते हैं। अब बहुत सारा लोग का जो है काम रुक जाता है, उसका काम नहीं हो पाता है। लेकिन एक ऐसा भी तरीका है जिसकी मदद से सेंट्रल लेवल ओबीसी प्रमाण पत्र को दो दिन के अंदर बनाया जा सकता है। तो चलिए आज हम इस वीडियो में एक ऐसा तरीका बताने वाले हैं जिसकी मदद से ओबीसी मात्र दो दिन के अंदर बना सकते हैं। लेकिन उससे पहले ओबीसी प्रमाण पत्र कैसे अप्लाई करना है इसके बारे में हम थोड़ा जान लेते हैं। सेंट्रल लेवल ओबीसी प्रमाण पत्र बनाने के लिए आपको जो है इस वेबसाइट पर आना है। इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है या फिर गूगल पर टाइप कीजिएगा RTPS। यहाँ आने के बाद सबसे पहले आपको जो है यहाँ से लॉगिन कर लेना है। विदाउट लॉगिन से आपको नहीं बनाना है, आपको जो है यहाँ पर लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के लिए यहाँ पर लॉगिन वाला ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ से लॉगिन के लिए आगे बढ़े पर क्लिक करेंगे। अगर इस वेबसाइट पर पहले से रजिस्ट्रेशन किए हुए हैं तो आप मोबाइल नंबर डाल के आसानी से लॉगिन कर सकते हैं, अन्यथा जो है आपको यहाँ से पहले न्यू रजिस्ट्रेशन करना होगा। न्यू रजिस्ट्रेशन करने के लिए नीचे ऑप्शन मिलता है साइन अप फॉर मेरी पहचान, आपको इस पर क्लिक करना है। सबसे पहले यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालेंगे, उसके बाद जनरेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे, अपना फर्स्ट नेम डालेंगे और उसके बाद यहाँ से लास्ट नेम डालेंगे, जो भी कुमार कुछ भी टाइटल लगाते हैं तो लास्ट नाम में लिखेंगे। अपना डेट ऑफ बर्थ लिखेंगे, यहाँ से जेंडर बताएंगे, यूजर आईडी क्रिएट कर लेना है, बना लेना है, सब स्मॉल लेटर में लिखना है, उसमें नंबर और कुछ स्पेशल करेक्टर भी डाल देना है। और प्यारा सा यहाँ पर एक पासवर्ड बना लेंगे, जिसमें कि यहाँ पर पासवर्ड लिख के यहाँ पर कंफर्म पासवर्ड दो बार वही पासवर्ड को लिख देंगे और यहाँ से ये वाला ऑप्शन पर टिक करके यहाँ से वेरीफाई पर क्लिक कर देंगे। एक बार रजिस्ट्रेशन कर लेने के बाद जो है आप सिंपली उसको लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के लिए जो है आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन मिलता है। यूजर नेम के माध्यम से लॉगिन कर सकते हैं, मोबाइल नंबर से भी लॉगिन कर सकते हैं और यहाँ से अदर का ऑप्शन है। तो आपको जो है यहाँ पर मोबाइल नंबर पर ही क्लिक करना है और यहाँ से अपना मोबाइल नंबर डालना है। और ये नीचे देख सकते हैं दो ऑप्शन है, इसको यहाँ से टिक कर दीजिएगा तो जो पासवर्ड डालने का ऑप्शन है वो भी यहाँ से, ये जो पासवर्ड डालने का ऑप्शन है यहाँ से ये भी हट जाएगा। उसके बाद मोबाइल नंबर डाल के यहाँ से साइन इन पर क्लिक कीजिएगा। आपके मोबाइल पर जो है एक ओटीपी जाएगा, ओटीपी डाल के आसानी से इसमें साइन इन हो जाइएगा। जैसे ही पहली बार साइन अप कीजिएगा तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आप लोग के सामने आएगा। आपको यहाँ से सर्च करना है बिहार। बिहार लिख के सर्च करने के बाद यहाँ पर देखिए ऑप्शन मिल जाता है बिहार सर्विसेज, आपको इस पर क्लिक करना है बिहार सर्विस प्लस पर। उसके बाद यहाँ से एक्सिस now पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद जो है आप इस इंटरफेस में आ जाइएगा। आपको जो है यहाँ से अप्लाई फॉर सर्विस वाला पर ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ से व्यू ऑल अवेलेबल सर्विस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर आपको सर्च का ऑप्शन मिलता है, तो आपको इसमें जो है सर्च करना है।
आपको इसमें सर्च करना है एन ओ एन, बस इतना ही लिखना है। इसमें जो है आपको non creamy layer central level वाला बनाना है, तो उसके लिए जो है आपको नॉन क्रीमी लेयर वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है और purpose of government of India ये वाला आप देख सकते हैं, यहाँ पर इंडिया लिख, इंडिया लिखा हुआ है, तो आपको यही वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है। और यहाँ से ये आर ओ लेवल यानी कि जब सबसे फर्स्ट में बनता है तो वो आर ओ लेवल से बनता है, तो आपको ये वाला ऑप्शन पर ही क्लिक करना है। इसके नीचे वाला जो है इंडिया लेवल वाला है, लेकिन ये एस डी ओ लेवल है। इसके ऊपर वाला भी इंडिया लेवल वाला है यानी कि सेंट्रल लेवल का है, लेकिन ये डी एम लेवल है। बाकी ये तीनों जो है बिहार लेवल वाला है, ये आर ओ और एस डी एम और डी एम लेवल पर है। तो आपको जो है ये वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही उस ऑप्शन पर क्लिक कीजिएगा आपको जो है इस तरह का इंटरफेस आएगा। सबसे पहले आपको यहाँ से जेंडर सेलेक्ट कर लेना है, यहाँ से अपना नाम लिखेंगे। यहाँ हिंदी जो है ऑटोमेटिक आ जाएगा। हिंदी में अगर कुछ नाम गलत आ रहा है तो उसको जो है आप आसानी से अपना यहाँ से हिंदी वाला लेटर को सेलेक्ट करके यहाँ से आसानी से चेंज कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ से जन्म तिथि बताना है, आधार नंबर यहाँ पर आपको नहीं डालना है। उसके बाद यहाँ से तीसरा ऑप्शन में मिलता है आवासीय पता, तो आपको जो है यहाँ से राज्य पहले से सेलेक्ट हो रहेगा, आपको यहाँ से जिला सेलेक्ट करना है, अनुमंडल सेलेक्ट करना है, यहाँ से ब्लॉक यानी कि प्रखंड सेलेक्ट करना है, गांव का नाम लिखना है, वार्ड नंबर लिखना है और यहाँ से पोस्ट ऑफिस लिखना है, पिन कोड लिखना है, ये होल्डिंग नंबर और ये ये सब छोड़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ से ये चारों ऑप्शन में से कोई एक ऑप्शन को सेलेक्ट करना है। आप कौन सा क्षेत्र से आते हैं तो आपको यहाँ से ये सेलेक्ट करना होगा। आप नगर निगम से आते हैं तो ये वाला ऑप्शन को टिक करेंगे, ग्राम पंचायत से आते हैं तो यहाँ पर ये फर्स्ट वाला सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ से आपको थाना बताना है। यहाँ के बाद जो है आपको ओ अस्थायी पता देना है। अगर आपका अस्थायी पता और ओ अस्थायी पता दोनों सेम है तो ये वाला ऑप्शन पर जो है आप टिक कर देंगे तो दोनों सब ये जो नीचे वाला कॉलम है ये अपने आप ऊपर के जैसा ही फिल हो जाएगा। उसके बाद इस कॉलम में आपको अपना धर्म बताना है कि आप कौन सा धर्म से आते हैं। यहाँ पर जो है अपना जाति बताना है। यहाँ पर कैटेगरी सेलेक्ट करना है कि आप बी सी वन में आते हैं या बी सी टू में आते हैं। यहाँ पर उपजाति अगर आपका उप, आपका जाति का उपजाति है तो यहाँ सेलेक्ट करेंगे, अन्यथा इसको छोड़ देंगे। ये सब ऑप्शन जो है अपने आप यहाँ पर ले लिया जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ से बताना है कि आप कौन सा काम करते हैं। ये सब सीरियल नंबर जो है यहाँ पर अपने आप आ जाएगा। उसके बाद यहाँ से नीचे यहाँ पिताजी का नाम लिखना है। यहाँ पर जो है हिंदी अपने आप आएगा। अगर उसमें कुछ गलत हो रहा है तो आप यहाँ से इसको एडिट कर सकते हैं। उसके बाद आपको जो है यहाँ से पिता का जाति बताना है कि पिता कौन सा जाति हैं। जाति क्रमांक ये सब अपने आप आ जाएगा। दस नंबर में जो है अपना माता जी का नाम बताएंगे। यहाँ पर हिंदी में अपने आप आ जाएगा। अगर कोई महिला का अप्लाई कर रहे हैं तो उनका जो है यहाँ हस्बैंड नेम लिखना है, या यहाँ हिंदी में जो है अपने आप आ जाएगा। यहाँ से एक ईमेल आईडी दे सकते हैं। यहाँ पर एक मोबाइल नंबर डालना है।
उसके बाद आवेदन का जो है यहाँ पर एक फ़ोटो अपलोड करेंगे। ये सब ऑप्शन जो है आपको उन लोगों को भरना है जिनका पिताजी कुछ पद पर हैं। अगर आपके पिताजी कुछ पद पर नहीं है तो इसको, इस सबको जो है आप खाली छोड़ सकते हैं। उसके बाद आपको सबसे नीचे आ जाना है। यहाँ आपको इनकम बताना है कि आपका इनकम कहाँ से है, व्यवसाय से है, कृषि से है। तो आप जो है अपना इनकम सर्टिफिकेट में देख लीजिएगा कि मेरा इनकम जो है किस क्षेत्र से है, आपको उसी के हिसाब से यहाँ पर भी डालना है। उसके बाद यहाँ से आप कहा जा रहा है कि आप इनकम टैक्स भरते हैं तो यहाँ एस और नो में बताना है। यहाँ सिंपली आप जो है नो करेंगे। यहाँ पर पूछ रहा है कि आपका कर जो है संपत्ति के अंतर्गत आता है तो यहाँ से एस और नो में बताना है, यहाँ पर भी आप नो कर देंगे। उसके बाद यहाँ से कुछ ऑप्शन को टिक करना है, ये सब जो है आपको अपलोड करना है। तो सबसे पहले तो ऊपर ऑप्शन जो है ऑलरेडी पहले से टिक रहेगा, आपको ये सब ऑप्शन बोला, नीचे ये सभी ऑप्शन आपको तीनों को टिक कर देना है। इस तरह से टिक कर देने के बाद आपको नीचे आना है और ये कैप्चा को भरेंगे। कैप्चा भरने के बाद जो है आप यहाँ से सबमिट पर क्लिक कर देंगे और इस तरह से एक पॉपअप आएगा, आपको यहाँ से ओके कर देना है। तो दोस्तों देख सकते हैं कुछ इस तरह से एरर आपके साथ भी आ सकता है। अगर इस तरह से एरर आ रहा है तो यानी कि ये देख दिखा रहा है कि सेशन टाइम आउट, आपको जो है थोड़ा जल्दी भरना है क्योंकि हमने बहुत लेट कर दिए भरते भरते, इसलिए जिसका जो है सेशन टाइम आउट हो गया है। आपको यहाँ से री लॉगिन पर फिर से क्लिक करना है और इस बार जो है आपको तेज़ी में भरना है। तो इस बार दोस्तों हम तेज़ी से भरे हैं और इस तरह से सबमिट पर क्लिक किए हैं। इस तरह से देख सकते हैं यहाँ पर सर्च ले रहा है, देखते हैं आगे क्या होता है। तो देखिए दोस्तों इस तरह से कुछ आ गया है ऑप्शन, आपको यहाँ से जो है अटैच एनेक्चर पर क्लिक करना है और आपको जो है इस तरह से डॉक्यूमेंट सब अपलोड करना है। डॉक्यूमेंट अपलोड करने से पहले आपको जो है सबसे पहले सब डॉक्यूमेंट को तैयार कर लेना है। तो जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पर जाति प्रमाण पत्र लगेगा और दूसरा में इस तरह से निवास और तीसरा में इस तरह से इनकम और यहाँ शपथ पत्र और इस तरह से एक आधार कार्ड, यानी कि इस सब ऑप्शन में से किसी एक ऑप्शन को आप दे सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको ये सब जो है आप तैयार कर लेना है, जाति, इनकम, निवास, शपथ पत्र। जाति प्रमाण पत्र आपका कितना भी पुराना होगा आसानी से चल जाएगा, लेकिन इनकम और निवास ये सब जो है थोड़ा करंट होना चाहिए, एक साल के अंदर का होना चाहिए। उसके बाद जो है आपको एक फ़ोटो रख लेना है और एक आधार कार्ड रख लेना है। शपथ पत्र को जो है आपको इस तरह से भरना है और यहाँ पर इस तरह से इनकम नहीं लिखना है, जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पर लिखा गया है, जिसको जो है यहाँ पर इस तरह से ये काट दिए हैं। आपको जो है इनकम यहाँ से यहाँ पर लिखना है और इस तरह से यहाँ पूरा हिंदी में लिखना है। इस तरह से उनका एक यहाँ पर सिग्नेचर रहेगा और सारा डॉक्यूमेंट को जो है 200 के बी से नीचे आपको स्कैन करके रख लेना है। सब डॉक्यूमेंट को अपलोड कर लेने के बाद जो है यहाँ से सेव अनेक्चर पर क्लिक करेंगे।
उसके बाद जो है सब डॉक्यूमेंट को यहाँ से ओपन कर करके आसानी से चेक कर सकते हैं। इस पर क्लिक कीजिएगा तो जो है ये ओपन हो जाएगा। डॉक्यूमेंट चेक कर लेने के बाद जो है आपको यहाँ से सबमिट का ऑप्शन मिलता है, आपको यहाँ पर सबमिट पर क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे ही सबमिट पर क्लिक कीजिएगा तो आपको जो है इस तरह का रिसीविंग डाउनलोड हो जाएगा। इस रिसीविंग को जो है आप प्रिंट कर लेंगे, इसको सेव कर लेंगे। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं ये आवेदन जो है पंद्रह नौ को हुआ है और इसका जो है सेवा प्रदान करने की तिथि जो है ये सोलह दस है, यानी कि पूरे जो है एक महीना का समय इसमें ले रहा है। तो अब जो है इसको दो दिन के अंदर कैसे आप लोग को अप्रूवल करवाना है, कैसे इसको डाउनलोड करना है। दो दिन के अंदर बनाने के लिए इसका जो है एक प्रिंट आउट निकाल लेंगे और साथ ही साथ आधार कार्ड, जाति, आय, निवास, शपथ पत्र सबका जो है एक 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 फोटोकॉपी निकाल के साथ में अटैच करके आपको जाना है ब्लॉक के RTPS काउंटर पे। वहाँ पर जो है डाटा एंट्री ऑपरेटर रहता है, उससे जो है आपको रिक्वेस्ट करना है कि हम जो है पहले आवेदन कर चुके हैं तो इसको जो है आप इसको अप्रूवल कर दीजिए। डाटा एंट्री को जो है सब डॉक्यूमेंट दिखाइएगा, आपको जो है डॉक्यूमेंट जो है बहुत ही आसानी से अप्रूवल एक से दो दिन के अंदर में कर दिया जाएगा। आप जो है उसको ऑनलाइन घर पर आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों ये तरीका जो है आप ज़रूर अपनाइए। इस तरीका से हमने बहुत लोगों का ओबीसी प्रमाण पत्र सेंट्रल लेवल का बनाए हैं। ये सही से काम करता है। अगर आप भी ब्लॉक जाते हैं तो आपका भी काम हंड्रेड परसेंट ज़रूर होगा। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप लोग को ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं हम एक अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।